CTET EXAM के थोड़े से पहले अगर आप इन टिप्स को देख लेते हैं या देख लेती हैं तो एग्जाम में आपको 140 प्लस से स्कोर करने से कोई नहीं रोक सकता। आपको मजाक लग रहा होगा, लेकिन अंतिम बार करेंगे एग्जाम पर इन पाँच टिप्स, पाँच मूल मंत्र के सहारे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पाँच टिप्स से पहले दो पॉइंट हम जान लेते हैं जो हर बच्चे के दिमाग में एक सवाल पैदा करता है कि सर हम पास कितने में हो सकते हैं। देखिए, सामान्य वर्ग के उम्मीदवारों को 150 में से, यानी 150 नंबर का पेपर होता है, 150 क्वेश्चन आते हैं, उसमें 90 अंक लाने होते हैं, यानी पेपर में लगभग लगभग आपको 60 फीसदी जो है अंक प्राप्त करने होते हैं। 150 में अगर आप 90 लेकर आते हो, आती हो, तो पास हो जाते हैं आप। अब बहुत से बच्चे कहेंगे सर हमने बयासी नंबर सुना है, तो आपने बिल्कुल सही सुना है। जबकि ओबीसी और एससी और एसटी वर्ग के उम्मीदवारों को लगभग डेढ़ सौ में बयासी अंक अगर प्राप्त हो जाते हैं तो वो भी कैंडिडेट पास हो जाएगा। यहाँ पर कैटेगरी डिवाइडेड है, ठीक है ना, ये आपको बता दें। लेकिन हमें क्यों बयासी क्यों नब्बे लाना है, हमें स्कोर क्यों नहीं अच्छा कर लेना है इन पाँच टिप्स को देखकर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बता दें, एक दिमाग में जहन में आता है, अगर आप अच्छे से टीचर से अगर पूछेंगे, कोई अच्छा भी टीचर है या कोई आपके परिवार में सदस्य है, उससे अगर आप पूछेंगे कि क्या CTET EXAM के लिए कोचिंग लेना आवश्यक है, तो वो साफ कहेगा जी नहीं, क्योंकि CTET EXAM का पैटर्न बेहद खूबसूरत तरीके से डेकोरेट किया गया है, उसमें साफ साफ इंडिकेट है कि क्या पूछा जाना है वो तय है, ठीक है ना। और यही वीडियो पांच टिप्स पर आधारित है। तो चलिए हम पहले टिप्स को देखते हैं, मनोविज्ञान। बहुत से बच्चे गणित से, बहुत से बच्चे पर्यावरण से, क्या पढ़ना है उससे पहले देखिएगा, ये जरूरी है जानना कि क्या पढ़ने से पहले क्या नहीं पढ़ना है। तो हम लोग वो पुराना ढर्रा यूज कर रहे हैं जो टेट, यूपी टेट और एमपी टेट वर्ग में इस तरीके से पूछा जा रहा है। हमें सी टेट फॉलो करना है, सी टेट बहुत अलग है। मनोविज्ञान को सकारात्मक, पहला यहां पर टिप्स है कि मनोविज्ञान को सकारात्मक ढंग से सॉल्व करें। अब मैं आपके सामने एक क्वेश्चन रखता हूं, पहले मैं एक क्वेश्चन रख देता हूं, उससे आपको पता चलेगा कि वीडियो की ये खूबसूरती क्या है, ठीक है ना। हाँ, इससे पहले आपको एक चीज और मैं बता दूं, यदि आप पहली बार हैं सीटेट को क्रैक करना चाहते हैं या चाहती हैं, हम हर वीडियो को इस तरीके से मैराथन में तब्दील करेंगे जो आप एग्जाम के समय देखकर उस एग्जाम को क्रैक कर जाएंगे। यदि आपको सिलेक्शन चाहिए, सरकारी अध्यापक अध्यापिका बनना है, तो सब्सक्राइब कर लें ईमानदारी से सिलेक्शन के लिए। एक पहले एक क्वेश्चन आप कर लीजिएगा, बहुत आसान क्वेश्चन है कि एक बच्चा कक्षा में शोर मचा रहा है, आप क्या करेंगी या करेंगे? आप एक अध्यापक या अध्यापिका हैं। ए डांट कर चुप करा देंगे, बी है तुरंत कक्षा से बाहर निकाल देंगे, माता पिता को विद्यालय बुलाएंगे या शोर मचाने का कारण जानने की कोशिश करेंगे। अब आप ये बताइएगा कि बच्चा शोर मचा रहा है तो बहुत से टीचर जो है पुराने ढर्रे पर जो चल रहे थे, जैसे हम लोग जब पढ़ते थे स्कूल में तो स-, क्या होता था कि डांट कर चुप करा दिया जाता था, है ना, यही होता था ना। ज्यादा अगर बच्चा उत्पाती है तो माता पिता को खबर पहुंचा दी जाती थी। लेकिन कभी भी आप CTET EXAM में ये नहीं करेंगे, आंसर डी मारेंगे, शोर मचाने का कारण जानने की कोशिश करेंगे। क्यों बेटा, क्यों दोस्तों? क्योंकि ऐसा मैं आपको बता देता हूं कि बच्चा कितना भी उद्दंड हो, बच्चे को कभी मारना नहीं है, मारना नहीं है, बच्चे को स्कूल से नहीं निकालना है, माता पिता को कतई नहीं बुलाना है। खुद समस्या तुम्हारे सामने है तो जब आपके सामने समस्या है तो आप ही हैंडल करेंगे, यानी कारण है तो उसको जानिए और उसको सॉल्व कीजिएगा, है ना। चलिए अब आपने क्वेश्चन कर लिया, ये लेवल होता है क्वेश्चन का, इससे कठिन भी होता है तो उसको भी सॉल्व करने का तरीका है। देखिए हमेशा जो है मनोविज्ञान को सॉल्व करने के लिए सकारात्मक ढंग अपनाना है, वही इस क्वेश्चन में मैंने बताने की कोशिश की है। अब आपको मनोविज्ञान में पढ़ना क्या है ये टिप्स में देख लीजिएगा। सारे तो सिद्धांत तैयार कर लेने हैं और पेडागोजी का कॉन्सेप्ट आपको बता ही दिया है कि पंद्रह नंबर आपको ऐसे ही मिल जाएंगे जो सकारात्मक तरीके से आप पेपर सॉल्व करोगे। विद्यालय बुलाओगे निगेटिव है, बाहर निकाल दोगे निगेटिव है, दंड दोगे निगेटिव है।
सिद्धांत तैयार सारे होने चाहिए। कैसे? पियाजे का सिद्धांत तैयार होना चाहिए। पिछली बार आठ से नौ क्वेश्चन सिद्धांत से पूछे गए पियाजे से मात्र। अब आपको लगता है दिमाग में आता होगा, अरे सर आठ से नौ, बिल्कुल बेटा मिनिमम तीन से चार तो आते ही आते हैं, लेकिन कभी कभी जब एग्जामिनर का मूड जो है पियाजे की तरफ ज्यादा एकदम से खुशदिल वाला होता है तो पियाजे ही पियाजे भर देता है। तो इसलिए पियाजे को अच्छे से पढ़ लेना है और स्किनर को पढ़ना है, कोहलबर्ग को पढ़ना है, बंडूरा, पावलोव, फ्राइड, मैकडूगल, थॉर्नडाइक और मैस्लो। इसके साथ साथ कोहलबर्ग की अगर मैं बात करूँ, कुछ सिद्धांत जो आपके चैप्टर में नहीं है, आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन आपको पढ़ने हैं दोस्तों, क्योंकि वहां पर पैडागोजिकल कॉन्सेप्ट पूछ लिए जाते हैं। तो ये तो आपको पढ़ लेना है पहली बात, और पैडागोजी आपको सकारात्मक ढंग से कर लेनी चाहिए, ठीक है ना, ये याद रखना है। हिंदी में बहुत सारी विसंगतियां दिमाग में आती होंगी कि सर हिंदी को कैसे करें। गद्यांश और पद्यांश करने के लिए मैंने आपको ट्रिक बताई है, नहीं बताई है तो हम आपको नई वीडियो में प्रोवाइड करा देंगे। लेकिन गद्यांश पद्यांश का ट्रिक मैं आपको यहां पर बता देता हूं कि गद्यांश और पद्यांश लगभग लगभग क्वेश्चन में आधा तो भरा होता है हिंदी में, और यहां से अगर एक भी क्वेश्चन गलत हुआ तो हम बहुत पीछे हो जाते हैं। यहां से तो कतई नहीं गलत करना, यहां तीस में तीस ला सकते हो, मनोविज्ञान में तीस में तीस आ जाएंगे। लेकिन दोस्तों कैसे आएंगे, गद्यांश में जो पूछा है उसके हिसाब से ही आपको उत्तर देना है। यानी प्रश्न पढ़िएगा और गद्यांश में ढूंढ लीजिएगा, बस नकल मार के गद्यांश कर लीजिए और पद्यांश कर लीजिए, जो भी आ रहा है गद्यांश या पद्यांश कुछ भी आ रहा है, ठीक है ना, समझ में आया, तो ये कर लीजिएगा। समझ आधारित प्रश्न जो होते हैं, पॉइंट नंबर नेक्स्ट, तो समझ आधारित जो प्रश्न होते हैं कि एक हिंदी की क्लास में बच्चे को कैसे पढ़ाना है, एक हिंदी की क्लास में बच्चे को भाषा का ज्ञान कैसे कराना है, तो उस पॉइंट का सकारात्मक सबसे ऑप्शन जो सकारात्मक हो। देखिए दोस्तों कभी भी निगेटिव नहीं जाना, बच्चे को मारना नहीं, बच्चे को दंड नहीं देना, है ना, खुद से जो हो सकता है वो बेस्ट करिए, तो आपको सबसे पॉजिटिव आंसर लगाना है। समझ आधारित क्वेश्चन आपके लगभग हिंदी पैडागोजी में पंद्रह आते हैं। इसके साथ ही साथ हिंदी पैडागोजी में शिक्षण विधियों की बात कर लें अगर, जैसे अगर हम बात कर लेते हैं आगमन विधि, निगमन विधि, इनके जनक याद कर लीजिएगा इस तरीके से, है ना, तो वो भी आपको याद रखना है। तत्सम, तद्भव, विलोम, लिंग, वचन, मुहावरे, कृतियां, ये यहां से एक दो छुट्टा पुट्टा क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, वो कर लोगे, हमें पूरा विश्वास है, टेंशन नहीं लेने का। पर्यावरण में आपको ज्यादा ध्यान देने की आवश्यक है, आवश्यकता है, क्यों? क्योंकि पर्यावरण में समझ आधारित क्वेश्चन पंद्रह तो होते ही होते हैं कि आप एक क्लासरूम में पर्यावरण को बीजों के अंकुरण के बारे में आप सिखा रहे हैं, तो आप बताइए सबसे बेहतर तरीका कौन सा होगा, तो, तो ये तो हो गया सकारात्मक तरीका। सकारात्मक आंसर आप ढूंढोगे, लगा देंगे या लगा देंगे आप, बोलो क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत तजुर्बा है दोस्तों हमें और आ, बच्चों को पढ़ाने का, और मुझे उम्मीद है कि ये तजुर्बा आपके अंदर अगर मैं डाल दूंगा तो आपसे बेहतर, यानी आप मुझसे भी ऊपर निकल जाओगे, और मुझे उस दिन बहुत खुशी होगी जिस दिन एक बच्चा एक बेहतर स्थान पर होगा। उम्मीद ही नहीं की जा सकती, मतलब खुशी की उम्मीद नहीं की जा सकती। समझ आधारित बच्चे क्वेश्चन कर लेंगे। राज्यों की परंपराओं से क्वेश्चन आपको याद रखना है कि राज्य की परंपरा क्या है, क्या राज्यों में भोजन बन रहा है, कचनार की सब्जी कहां पर बनती है, है ना, इस तरीके की जो सब्जी है, सहजन के पत्तों की, सहजन के फूलों की सब्जी कहां पर बनती है। ये दोस्तों पकवान भी एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं कि ये पकवान कहां का है, ठीक है ना। राज्यों में मकान, ये सब दोस्तों हमारी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। आप एक बार प्लेलिस्ट देखिएगा, दस दस मिनट में एग्जाम के थोड़े से पहले आप कर लीजिएगा, और बाद बाकी हम करा ही रहे हैं, और मैराथन के पहले चार बार रिवीजन करा देंगे, याद रखिएगा। पशु पक्षियों से क्वेश्चन आता है, कहता है कि पक्षी ऐसा ऐसा बताइए पक्षी जो सबसे ऊपर घोंसला बनाता है, ऐसा पक्षी बताइए जो सबसे बड़ा पक्षी यानी सबसे बड़ा घोंसला बनाता है, ऐसा पक्षी बताइए जो एक, एक घोंसला जो है अपना हर साल यूज करता है।
ऐसा पक्षी बताइए जो अपनी गर्दन को 270 से ज़्यादा रोटेट कर लेता है, डिग्री से ज़्यादा रोटेट कर लेता है। ऐसा पक्षी बताइए जो चालाक होता है, या ऐसा पक्षी बताइए जो, बताइए, अपने बच्चों के लिए कभी घोंसला नहीं बनाता। इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं। रहन सहन पहनावा, यहाँ से भी आता है कि किस राज्य में कौन सा रहन सहन है। जैव विविधता से पूछा जाता है, ब्रह्मांड से, भूमि मिट्टियों से इक्का दुक्का, क्रांति प्रदूषण से इक्का दुक्का। ये सम्मेलन कहाँ हुआ? भारत में नदियों से एक क्वेश्चन आ जाता है, भारत की राजधानी आ, कोई भी राजधानी ले लेगा स्टेट की, देश की राजधानी है ना। बायोलॉजी से एक क्वेश्चन आ जाता है, विटामिन से एक क्वेश्चन आ जाता है, ब्लड या सभी दिवस, एक दिवस से क्वेश्चन आ जाता है कि पृथ्वी दिवस कब है, है ना, पृथ्वी की जानकारी ये आ जाता है। गणित में दोस्तों सबसे बच्चा डरता है। जिन बहनों को, जिन भाइयों को गणित अच्छी लगती है तो उनके लिए एक अलग मैटर है, उन्हें कोई और सब्जेक्ट से डर लगता होगा, है ना। तो सबका एक प्लस माइनस पॉइंट होता है। स्थानीय मान, जाति मान तो हंड्रेड परसेंट आता ही है, बहुत आसान होता है। आपने दो या तीन, चार, पाँच, छह में आप जब होंगे क्लास में तो किया होगा, अभी भूल गए हैं तो उसको कर लीजिएगा। पैडागोजी के पंद्रह क्वेश्चन होते हैं और ये तो इतना आसान होता है, कहते हैं बच्चा कहता है गणित कैसे करेंगे। अरे गणित में डिजिट के सारे क्वेश्चन थोड़े ना होते हैं, पंद्रह क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो पंद्रह क्वेश्चन आप बिना कैलकुलेशन के, बिना पेन उठाए ऐसे ही टिक मार सकते हो, जैसे आप हिंदी पैडागोजी में समझ आधारित क्वेश्चन करते हो, सकारात्मक क्वेश्चन करना है। ग्राफ प्रश्न, ग्राफ वाले प्रश्न देखकर डर जाते हो, एक एक क्वेश्चन जो है पूरे पेपर में ही दिया होता है, उसको देखा डर गया। अरे जो आंकड़े हैं ग्राफ में दिख रहे हैं, जो पूछा है वही आंसर मार दीजिएगा। हाँ, ग्राफ में जब प्रतिशत आधारित प्रश्न आ जाते हैं तो थोड़ा सा दिक्कत होती है, तो थोड़ा सा प्रैक्टिस करने की जरूरत है और एग्जाम के पहले और बता देंगे। बेसिक रूल पर सवाल होते हैं, बोर्ड मास से संबंधित सवाल होते हैं, ठीक है ना, ये भी आपको ध्यान देना है। संस्कृत इंग्लिश आपके ऊपर निर्भर होती है। कोई बच्चा कहता है कि हम संस्कृत लें या इंग्लिश लें, देखिएगा यहाँ पर प्रीवियस ईयर पेपर उठाइए, मॉक टेस्ट उठाइए और तुरंत सॉल्व कर लीजिएगा। इसमें वही सिस्टम होता है जो हिंदी में है, गद्य पद्य तो आएगा, गद्य वाला तो आएगा, और वो सिस्टम होता है ना पैराग्राफ का, पैराग्राफ से क्वेश्चन आपको ढूंढना है, ऑप्शन आंसर, आंसर में टिक कर देना है। एक विलोम शब्द आपको मिलेगा, एक विलोम शब्द का मतलब है एंटोनिम्स मिलेगा, सिनोनिम्स मिलेगा, एक आपको यहाँ पर अलंकार, इंग्लिश वाला अलंकार मिल जाएगा। साथ ही साथ पैडागोजिकल कॉन्सेप्ट के पंद्रह क्वेश्चन होते हैं, जिस तरीके से हिंदी पैडागोजी, ईवीएस पैडागोजी और मैथ पैडागोजी होती है, तो ये पंद्रह क्वेश्चन आपको वहां से।